नमास कैप के लिए बूही इसी तरह थ्रेड यूज़ कर रही हूँ ये मेरा 5 नंबर का थ्रेड है ये कौटन थ्रेड है ये 5 नंबर का है ये इसलाइटिली मूटा होता है जो हमारे पटरफलाए के होते हैं थ्रेड उससे थोड़ा बहुत असान पैटरन है और जरूर मेरे चानल को सबस्क्राइब करें ताकि आपको मेरी और वी वीडियो मिलती रहें और नोटिफिकेशन बटन प्रेस करना मत भूलेगा ताकि जब भी मैं कोई नए वीडियो लेकर आँ तो आपको सबसे पहले नोटफाइब किया जाए कि मे आपने इस तरह से स्लिपनोट बनाया और अब हम चैन कर लेंगे फोर और अपने पहले चैन में यह मेरी पहली चैन है इसमें मैं इंसर्ट करके स्लिप स्टिच कर दूँगे तो यह मेरा छोटा साफ सर्कल देखें बन जाएगा चैन वन यह कुछ भी काउंट नहीं करता अब हमने अपने सर्कल के अंदर इस ख्याल रखना है कि सर्कल का जो मुह है हमारा उस पे हमारी इंसर्ट होगा यह मेरा सर्कल का इंसर्ट हुआ और यह अब मैं बनाऊंगी सिक्स्टीन डबल क्रूश्यर यह थोड़ा सा मुश्कि बड़ा रखना है तो आप फॉर चैन्स की बजाए फाइफ चैन्स भी ले सकते हैं लेकि मैं फॉर चैन्स ही लोगी क्योंकि मेरी जो हुक है वो भी छोटा है और यह मैंने राउंड कम्प्लीट कर लिया मेरे 16 डबल क्रूश्यर बन गए मैं स्लिप स्टिच कर दूँगी अपनी पहली स्टिच पर यह आप देखें मैंने चैन्स बना के डबल क्रूश्यर बनाया था तो इसके दर्मयान की जो यह स्टिच है इसमें में डालके इसमें स्लिप स्टिच कर दूँगी तो मेरे यह राउंड नंबर 1 एंड हो गया राउंड टू में वही चैन 1 सेम स्टिच में यही सेम स्टिच है जहां मैंने एंड किया है उसी में दो डबल क्रूश्य बनाऊंगी मैं एक दो नेक्स्ट स्टिच पर दो डबल क्रूश्य बनाना है यानि के मेरे सिक्स्टीन जो है वह डबल होके थर्टी टूब स्टिच हो जाएंगी इस राउंड के एंड पर मैंने आखरी स्टिच बना लिए यह मेरी तर्टी टू स्टिच हो गई है मैं स्टिच कर दोंगी फिर से वही जो मने चैन वन के साथ मैंने डबल कुश्य बनाया था उसी लूप में मेरा राउंड कम्प्लीट हो गया राउंड नुबर टू राउंड नुबर थ्री चैन वन उसी तरह स्टार्ट करेंगे और पहली जो स्टिच है यह मेरी पहली स्टिच है जहां से मैंने स्टार्ट किया हुए उसमें ही मैं डबल कुश्य बनाऊगी एक डबल कुश्य नेक्स्ट स्टिच पे टू डबल कुश्य वन और टू इसी तरह मैंने रिपीट करना है जब तक के मेरे टोटल स्टिच इस 48 नहीं हो जाती है पहले एक फिर नेक्स स्टिच पे दो मेरे राउंड हो गया है मैं स्टिच कर दूगी यहीं पर कि देखें यह मेरी पहली जो स्टिच थी चैन वन के साथ जो मेरा यह लूप बनावा है यह मेरा एंड हो गया राउंड नमबर यह मेरा एंड हो गया राउंड नमबर थ्री राउंड नमबर फॉर चैन वन शेम जगा पर डबल कुशे next stitch पे भी एक double crochet अब उसकी next stitch पे हम यहाँ पर दो double crochet बनाएंगे एक दो यानि के 1, 1 और 2 यह pattern हम लोग देके चलेंगे हमारे इस round के end पर total stitches 64 होनी चाहिए मैं सिफ्टिच करने लगी हूँ round end कर दूँगी round number 4 अब मेरे इस वकर total round number 5 पे हम कोई increase नहीं करेंगे round number 5 पे हम simple chain 1 और double crochet हर stitch पे बनाएंगे यानि के हम लोग के जो 64 stitches है वो 64 stitches ही रहेंगे खुझछक कैम संट कर स меньше कर दूएंगे घुझभ्सकर अहे biri पाहीं उत्यच्छक कर दश्सपने ningen हो जत्या का पनाएंगे MM इम एंड पर आ गई हूं मैं विशी तरह स्लिप स्टिच कर दूंगे और यह राउंड एंड कर दूंगे इस राउंड पर मेरे वही 64 ही स्टिच रहेंगे राउंड नबर 6 पर हम लोग इंक्रीज करेंगे चैन वन करेंगे सेन स्टिच पर एक डबल कुशे बनाएंगे उसकी नेक्स स्टिच पर एक डबल कुशे बनाएंगे उसकी नेक्स स्टिच पर एक डबल कुशे बनाएंगे यानि तीन डबल कुरूशे अलग-अलग स्टिच पर एक एक स्टिच पर एक डबल कुरूशे और चौती स्टिच पर हम चार डबल कुरूशे बनाएंगे एक तू जैसे राउंड नमबर फोर पर हमने दो के बाद दो डबल कुरूशे के बाद थर्ड वाली स्टिच पर दो डबल कुरूशे एक साथ बनाएते हैं इस तरह हम लो प्राउं नमबर शिक्स पर तीन डबल कुरूशे बनाने के बाद 1 1 1 और फिर 2 double crochet एक साथ एक साथ से मरा दिये कि एक ही जगा पर इसी तरह बनाएंगे हम 1 1 1 और फिर 4th time हम 2 double crochet एक साथ बना लेंगे एक ही जगा पर इसी तरह ये pattern complete करेंगे पूरे round पर मैं round के end पर बिलती हूँ इस वकद आपके इस round के end पर 80 stitches होनी चाहिए slip stitch कर दूँगे मैं अपने 1st stitch पर मेरा round number 6 complete हो गया इस वकद मेरे 80 stitches है round 7 chain 1 same stitch पर एक double crochet next stitch पर ये मेरी next stitch है इस पर एक double crochet उसकी next stitch पर एक double crochet उसकी next stitch पर एक double crochet और फिर मेरी जो basically 5th stitch होगी उस पर मैं दो double crochet एक साथ बनाऊगी 1 2 तो अब इस round में हमने 1, 2, 3, 4 4 stitches पर एक एक double crochet बनाना है और 5th stitch पर हमेशा 2 double crochet एक साथ बनाना है तो इस round के end पर मेरे पास 96 stitches होनी चाहिए इस तहाँ से 1 2 3 4 और 5th stitch पर मेरे यहाँ पर 2 double crochet एक साथ इसको complete करें पूरे राउंड को इसी तरह मेरा complete होगया, मैं slip stitch करके end करूंगी अब मेरे इस round में stitches 96 होगी, round number 8, chain 1 same stitch पर double crochet फिर next 4 पर एक एक double crochet एक तो 3 इस तरह से मेरी 5 double crochet की stitches हो गई है 1 पहरी जो मेरी थी 1, 2, 3, 4, 5 5 double crochet की एक स्टिच और 6 स्टिच जो है मेरी 2 double crochet एक जगा पर 1 और फिर same stitch पर एक और 2 यानि के 1, 1, 1, 1, 1, 1 और फिर 2 इसी pattern पर हम चलेंगे 5 double crochet की स्टिच इस एक 2 3 4 5 और 6 परी पर 2 double crochet नमबर 8 के end पर 102 stitches हो जाएंगी यह मैं round end करने लगी हूँ उसी तरह slip stitch करके अपने slip stitch करके यह मेरा round end हो गया round number 8 पर मेरे 112 stitches है इस वकर round number 9 वही chain 1 same stitch पर 1 double crochet next 5 stitches पर 1 double crochet इस तरह से मेरी 6 double crochet बनगी 1,2,3,4,5,6 जो 7th होगी मेरी वह एक जगह पर 2 double crochet 1,2 इसी तरह हम complete करेंगे यानि कि 6 single double crochet होँगी और 7th पर मेरी 2 double crochet एक ही जगह पर है हमारे इस round number 9 के end पर मेरी जो total stitches होनी चाहिए वह 128 होनी चाहिए या मेरा row complete हो गया मैने इस row में 128 stitches पना ली है slip stitch करूँगी मैं उसी तरह और round complete हो गया 10, chain 1 same stitch पर double crochet हर stitch पर हम एक एक double crochet बनाएंगे इसमें हमारा इसमें हमारा यानि तीन रोज में हमारा कोई increase नहीं होगा और यह मेरा round number 12 complete हो गया इस वकत जो मेरी इसकी width है इसका diameter जो है यह मेरा almost 6.5 यह देखे 6.5 inches है या फिर 16 inch 16 cm यह अब इस वकत हम लोग इसका यह देखे थोड़ा सा curve भी आ गया है हमने इसको basically अब इसको round देना है अपना नीचे की body बनानी है round number 13 chain 1 same stitch पे single crochet अब हमने single crochet की stitches बनानी है single crochet next six stitches पे मैं seven stitches पे sorry single crochet बनाऊंगी और eighth पे मैं double कर दूँगी जैसे हम लोग double crochet कर रहे थे उसी तरह अपनी eighth ही stitch पे मैं एक और single crochet बनाऊंगी seven single crochet मेरी plane है यानि के one single crochet एक एक और eighth पे मेरी दो इसी तरह हमने इसको बनाना है इस तरह मेरा जो total stitch count होगा वह 144 हो जाएगा इसी तरह मैं stitch stitch कर दूँगी अपने पहले stitch पे और यह मेरी single crochet की stitch complete हो गई आप यह देखें अभी इस तरह से यह round होने लग गया है next round पे chain one पहली stitch पे वही हम double crochet बनाएंगे और हर stitch पे हम एक एक double crochet बनाते जाएंगे इस वकद मेरे 144 stitches है मेरी 144 stitches ही रहेंगी कि अब हम नीचे border का pattern start कर रहा है और यह मैं round 14 end कर दूंगे slip stitch करके round 15 chain one दो दफ़ा yarn over करेंगे अब हम दो जो इसके पीछे की single crochet है यह देखे यह जैसके नीचे की single crochet के यह थी यह एक leaf करके उसे पीछे वाली यह वाली second वाली उस पे हम insert करेंगे इस ताह से yarn over करा बाहर pull out कर लिया चार रह गए yarn over किया दो में से निकालेंगे फिर yarn over किया फिर 2 से निकालेंगे इसको hold कर देंगे दो दफ़ा फिर yarn over करेंगे अब हमने यहां से count करना है 3 count करेंगे हम यह पहला 1 2 3 4th में हमने insert करना है अपना hook यानि कि 3 हमने leaf की single crochet front पे 4th में हम अपना insert करेंगे hook किस तरह से यह देखे इसमे yarn over करके बाहर निकाला अब इसकर 5 loop है yarn over करेंगे 2 में से निकाला 4 यान over करेंगे 2 में से निकाला 3 यान over करेंगे इस तरह से यह बन जाएगा अब हमने पीछे देखे यह इस तरह से नदर आ रहे आपको इससे यह निकाला है हमने next हमने skip करना है और उसके next stitch से यह देखे यह वाली हम skip करेंगे इसकी next वाली stitch से यह वाली हम single crochet बनाएंगे एक और और तीसरा तीन single crochet और आप यह नोट करें कि तीसरा single crochet हमेशा उसी पर बनेगा जिस पर यह जिस stitch के नीचे यह नीचे वाली single crochet बनाएगा फिर दो दफ़ाए यान over किया अब जिस पर हमने डाला था previous sleeve यह वाला इसी से हम निकालेंगे यान over किया बहार निकाल लिया यान over किया दो में से निकाला यान over किया दो में से निकाला दो रहाए गया फोल्ड कर देंगे दो दफ़ा यान over किया अब हम यहां से यह जहां पर हमने यह वाली stitch लीवी है यह देखें यहां से हम तीन काउंट करेंगे वान टू थ्री और फॉर्थ पर हम इंसर्ट करेंगे अपना हुग यार्न वर किया, दो से निकाला, यार्न वर किया, दो से निकाला, यार्न वर किया, तीन में से एक सामेज हैं, हम लोग ट्रपल कुर्षे बनाते हैं अब यह देखे, पीछे हम लोग ने यह वाला skip करना है, क्यूंकि यह इसके पर बनेगा, उसके साथ वाले से हम insert करेंगे hook, और तीन single crochet बनाएंगे, बनाए two, तीसे पर बनाए, three, और आप यह देखे, उसी पर बना है, जिस पर हमने यह बनाया है, इसी ताहरे पीट करते हुग यह देखें दहां निकाला रपीट करेंगे तरह यान और किया से 2 को थे यान जाइक हुआ N यान और किया दो ट्रबल कुछे जरी है अब यहां से हम 3 काउंट करेंगे ऐढ़ के एक वान चू टू थी प्रें फूर्थ में इनसर्ट किया सटार निकाला पांश 25 वह गए यांद दो मेंad 2 चाओं होगी प्रा सथ मार इस था देख़ें हमने स्टार्ट किया ठिभर्ण किया इस वाला हम करेंगे कि ये वाला हम किप कर रहे हैं thudled इसके सा लेंगे सिंगल क्रूशे एक दूसा सिंगल कुश है और ये तीसी स्टिच पर तीसा सिंगल कुश है बस्ती सीधना रपीट करते जाए तो ये वी स्टिच इसी बनती जाएंगी ये कम्लीट करें पूरा और पिर मैं आपको एंटर के हो कैसे यह वही पहला वाला था जहां से हमने स्टार्ट गिया था ब और अपना बनाएंगे आखरी यह देखें उसी तरह एक स्किप किया पीछे यह वाला यह स्किप किया वान टू थ्री स्किप स्टिच कर देंगे यह अपनी पहली स्टिच पर में तो यह मेरा कंप्लीट हो गया चैन वन अब इस रोखें हम लोगर हर स्टिच पर एक डबल कुशे बनाएंगे कोई इंक्रीज नहीं होगा वन पॉंटिफॉर स्टिच होगी तो यह मैंने सिंगल कुशे नीचे बनाया हुआ है कि एक साथ जो है यह एक काउंट करता है अब बनाई रहे लेते हैं टोटल मेरी वन फॉर्टिफॉरी स्टिच इस रहेंगी कंप्लीट करें तो हम इसके नेक्स स्टिच रोब पर आते हैं यह राउंड एंड कर दोओंगी तो यह सिदा स्टिच करके वही चेन 1, चेन 3, पहली मेरी स्टेच पर दूसरा और यह 3, यह देखिए हम भीच में आ जाएगे, यह मेरा मिडल फिस है, एक वीका, ठीक है, दो दफ़ा यार्न और किया, पहले मैं इसमें से इंसर्ट करूगी, यह मेरे दोनों में से एक साथ निकाल लिया, वहाँ निकाला, एक दफ़ा, दो दफ़ा, दो दफ़ा यार्न और किया, उसके बाद इसके साथ वाले पर यहां पर इंसर्ट करेंगे, दोनों एक निकाल लेगे, दो दफा दूबर करके निकाला और तीनों ऐसे एक साथ निकाल लेगे, तो ये देखे हैं हमारा उसी तरह मिल गए, अब वही स्किप करेंगे हम एक स्टिच ये वाली और उसके बाद की तीन स्टिच पे सिंगल पूशिए लेगे, त्री, अब भी पीच में आ गए, ये वाला उसी तरह हम बनाते जाएंगे, दो दफार यान और किया, पीछे वाले पे हमने इंसर्ट किया, यान और करो करके बाहर निकाला, फेले दो में से, फिर दो में से कर लें कि प्रबल कुषे के लिए हमें नेक्स बादे इसे आसान हो जाएगा इसे अब लोक बें निकाला करेंड में से एक साथ अब उसी तरह 1 जाय एक किया नेक्स हें सिंगल कुषे 1 2 3 इसी तरह हम बनाते जाएंगे है एवरी तैम हमारा यह देखें ये जो हमारा थीसरा लगेगा हमारा मिडल वाला होगा हुगा इसकी पॉइंट पर आएगा यानिके यह दिखें पॉइंट पर जा रहा है यह वाले से अग्र इसकी निशानी और वाले से आना चाहिए है थे इसी तरह का यांनर किया पीछे वाले से एक भाली यह फे लिए हो ऑनना कंदा शॉख जो में से निकाला है फिर दो में से दिकाल को थे यांनर को ब इसी तरह हम बनाते जाएंगे तो यह हमारे देखें यह इसको कम्प्लीट करें और यह मैं स्किप कर रही हूं जैसे मैं इसके पीछे मिशे करती हूं और डारेक्ली इंसर्ट करोंगी अपनी पहली जो मैंने सिंगल कुरूशे की स्टिच बनाई थी और यह मेरा राउंड डामेंड जो है शेव बन रही है चेन वान अब हम इसी तरह यह वाला राउंड डबल कुरूशे वाला रपीट करेंगे यार्न वर किया हर स्टिच पे एक एक डबल कुरूशे बनाएंगे इस बात का खास खया लगना है कि आपकी स्टिच जो हैं 144 ही रहनी चाहिए अगर डाउट है तो प्रीज काउंट कर लें डबल कुरूशे की स्टिच रो कम्प्लीट करें फिर इसके बाद हम नेक्स रो में मिलते हैं अगर दिया दिसलिफ स्टिच कर दोंगी वही उसी तरह आपनी पहली स्टिच पे और यह रो मेरा एंड हो गया है चेंड वन अब हमने उसी तरह अपना फिफ्टीन रो की तरह बनाना है दो दफ़र ट्रबल कुशे बनाया और इसमें मैंने इंसर्ट किया अपना हुग पीछे वाले पे इसा निकाला फिर दो दफ़र ट्रबल कुश यार्न और किया प्रंट वाले पे इंसर्ट किया और ये तीन हो गए तीन हो गए तीन हो मैं से एक साथ निकाल दिया उसी तरह एक स्किप करके नेक्स्ट थ्री पे एक एक सिंगल कुशे बनाएंगे वान टू और ये थ्री फिर से यार्न और किया पहले इस से हमने निकाला अपना टर्बल क्रूशे का दो रह गए लूप फिर ये आर्न और किया नेक्स्ट वाले पे दोनों में से एक साथ निकाला प्यान बढ़ करके 3 लाएगे तीन में से के साथ निकाल दिया उसी तरह पीछे ये वाला स्किप करेंगे क्योंकि इस पर ये देखें ये आ रहा है ये स्किप किया इसके साथ वाली पर यहां पर इंसर्ट किया और सिंगल कुरूशे बनाया उसकी नेक्सी दो पर भी एक एक सिंगल कुरूशे बनाया वसीती तरह रपीट करते जाएंगे अब हम लोग ने इसी तरह यह देखे फिर से यह भी बनता जाएगा अब हमने रो नंबर 15, 16, 17, 18 इसी तरह रपीट करते जाने यह याद केगा 13 हमारा यह था जिसमें हमने इंक्रीज किया था सिंगल कुरूशे फिर उसके बाद 14 पर हमने डबल कुरूशे बनाया 15 हमने जो बनाया वो फिर 16, 17 और 18 यह डबल कुरूशे यह हमने रपीट करते जाने एवरी टाइम तो हमारे इस तरह से डामन की शेप आती जाएगी और इस तरह मंताया से सरकल भी हमारा दोर सा गयरा होता जाएगा अब अपने चितना चौरा इसका बना बनाना मैं इसको कम से कम 3 3,5 इंच मिलती हूं इतनी ते हिसे कि नहीं जुटाइब देनी रह कर लिया तो शाही मैं बनाओंगी अच्छाइब नाच्छि進 देखर इस वकत पूरे 3 इंच का ये बन गया है यहां से मेजर करने पर यह मेरा कम्प्लीट हो गया है अगर आपको इससे बड़ा बनाना है तो आप और बड़ा कर सकते हैं छोटा करना है जैसे अगर थोड़े छोटे बच्चे के लिए बना रहे तो उस पर भी बना सकते हैं बस हम ल इसको एंड करने के लिए हमारी जो लास्ट रो है उस सिंगल कुशेगी चलेगी और यह मेरा प्रोजेक्ट एंड हो जाएगा तो मैं आप आपको उसके फाइनल लोग दिखाऊंगी एंड कर दें और यह मैंने कम्प्लीट कर दिया यह देखें हुबसूरा सी नमाज टोपी मेरी बन गई है यह मैंने एक एडल साइट्स बनाया हुआ है एडल साइज है यह लेकिन और यह 6.5 मिनिमीटर का साइट 6.5 इंचिस का यह सरकंफरेंस है और उसके बाद ही यह हमने बेस बनाएंगे अगर आपको इससे बड़ा बनाना है तो आप रो नंबर 10 पे इंक्रीज करें रो नंबर 11 पे इंक्रीज करें रो नंबर 12 पे इंक्रीज करें यानि कि आप रो नंबर 10 और 11 को इंक्रीज कर दें और उसके बाद 12 से फिर जैसे रो नंबर 10 और 12 तक बनाया है मैं रो नंबर 12 और 14 तक फिर आवर नॉर्मल डबल कुरुशे की रोस बन किसी भी मेल के एडल मेल के सर के लिए है छोटा अगर आपको साइज करना है चोटे पिच्छी की तरह आपको बनाना है तो इसका भी आसान तरीक कर यह है कि रूब नंबर 10 जो आप बनाएंगे रूब टैन से लेकर 12 तक क्योंकि हमने से अपने इंक्रीश किया रहे हैं वो दो यह मताबिक जो साइज आपको चाहिए बच्चे का या बड़े का उसके मेरा टूरल पसंद आया होगा प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे जादा से जादा शेयर करें ताके मेरी वीडियो बहुत सारी लोगों तक पहुंच सके और मैं और भी वीडियो लेकर आँगी आपके लिए इसी तरह की तब तक के लिए थैंक यू सो मच वर वाचिंग